नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कीर्टी और आज हम आपको सुनाने वाले हैं प्रेमचंत की पारिवारिक कहानिया आप प्रेमचंत के नाम से भलीभाती परिशित हैं, ये साहित्य समराथ हैं और बेहतरीन कहानिया लिखते थे ऐसी कहानियां जो कि मानव मन को गहराईयों तक जगजोर देती है इनकी कहानियों में रिष्टों की मर्यादा, स्वार्थ के रिष्टे रिष्टों का स्वार्थ, कर्तव्य वेदना, मारमिक्ता, अपना पन, सामाजिक परंपराओं का साकार चित्रन है तो आज हम शुरू करने वाले हैं इनकी कहानियों के संकलन से चुनी गई एक बहतरीन कहानी जिसका शीर्षक है बूरी काकी तो मेरे साथ इस कहानी का अनंद लेजिए और सुनिए बूरी काकी बुढ़ापा बहुदा बच्पन का पुनरा गमन हुआ करता है बूरी काकी में जिवा स्वाद के सिवा कोई चेश्टा सेश न थी और नापने कस्टों की और आकर्शित करने का रोने के अतिर्थ कोई दूसरा शहारा ही समस्त इंद्रियां नेत्र, हाथ और पैर जवाब दे चुके थे प्रिथ्वी पर पड़ी रहती और घर बाले वा बाजार से कोई वस्तु आती और उन्हें न मिलती तो वे रोने लगती थी उनका रोना, सिसकना, साधारर रोना न था वे गला फाड़ फाड़ कर रोती थी उनके पतिदेव को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था बेटे तरुन हो हो कर चल बसे थे अब एक भतीजे के सिवाए और कोई न था उसी भतीजे के नाम उन्होंने अपनी सारी संपत्ति लिख दी थी भतीजे ने संपत्ति लिखाते समय तो खूब लंबे चोड़े वादे किये परन्तु वे सब वादे केवल कुली डिपो के दलालों के दिखावे हुए सब जबाक थे यद्यपी उस संपत्ति की वार्शिक आये डेड़ सो रुपे से कम न थी तथा पी बूरी काकी को पेट बर भूजन भी कठिनाई से मिलता था इसमें उनके भतीजे पंडित बुद्धिराम का अपराध था अत्वा उनकी अरधांगिनी श्रीमती रूपा का इसका निर्णय करना सहज नहीं बुद्धिराम सुभाव के सजजन थे किन्त उसी समय तक जब तक की कोश पर कोई आच ना आये रूपा सुभाव की तीवर थी पर इश्वर से डरती अत्याव बुढी काकी को उसकी तीवरता उतिनी न खलती जितनी बुद्धिराम की भल्मन साहत बुद्धिराम को कभी-कभी अपने अत्याचार का खेद होता था विचारते कि इसी संपत्ति के कारण मैं इस समय भला मानुष बना बैठा हूँ यदि मौखिक आस्वाशन और सूखी सहानवूती से इस्थिती में सुधार हो सकता तो उन्हें कचाचित कोई अपत्ति न होती परंत विशेश व्यकभ है उनकी सचेश्टा को दबाए रखता था यहां तक कि यदि द्वार पर कोई भला आदमी बैठा होता और बूढी काकी उस समय अपना राग अलापने लगती तो वह आग हो जाते और घर में आकर उन्हें जोर से डाटते लड़कों को बुढ़ों से सुभाविक विद्वेश होता ही है और फिर जब माता पिता का यह रंग देखते तो बूढी काकी को और भी सताया करते कोई चुटकी काट कर भागता तो कोई उन पर पानी की कुल्ली कर देता काकी चीख मार कर रोती परन्तु यह बात प्रसिद्ध थी कि वह केवल खाने के लिए रोती हैं अत्यम उनके संताप और आर्थनाद पर कोई ध्यान नहीं देता था हाँ काकी क्रोधातुर होकर बच्चों को गालियां देने लगती तो रूपा घटना इस्थल पर अवश्य आ पहुँशती इस भैसे काकी अपनी जिवा क्रपान का कदाचित ही प्रयोग करती थी यद्यपी उपद्रवशान्ति का यह उपाय रोने से कहीं अधिक उप्योगत था संपोर्ण परिबार में यदी काकी से किसी को अनुराख था तो वह बुद्धिराम की छोटी लड़की लाडली थी लाडली अपने दोनों भाईयों के भैसे अपने हिस्से की मिठाई शबैना बुड़ी काकी के पास बैटकर खाया करती थी यही उसका रक्षागार था और यद्यपी काकी की सरण उनकी लोलुपता के कारण बहुत महंगी परती थी तथा पी भाईयों के अन्याय से कहीं सुलब थी इसी स्वार्था नुकूलता ने उन दोनों में प्रेम और सहान भूती का आरोपन कर दिया था रात का समय था बुद्धिराम के द्वार पर सहनाई बज रही थी और गाउं के बच्चों का चुंड विश्मे पोन नेत्रों से गाने का रसा स्वाधन कर रहा था चार पाईयों पर महमान विश्राम करते हुए नाईयों से मुक्कियां लगवा रहे थे समी भी कड़ा हुआ बार विरुदा वली सुना रहा था और कुछ भावग्य महमानों की वाह वाह कर ऐसा खुश हो रहा था मानों इस वाह वाह का यथार्थ में वही अधिकारी है दो एक अंग्रेजी पढ़े नव्युवक इन व्यभारों से उदासीन थे वे इस गवार मंडली में बोलना अत्वा सम्मलित होना अपनी प्रतिष्ठा के प्रतिकूल समझते थे आज बुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया है या उसी का उत्सव है घर के भीतर इस्त्रियां गा रही थी और रूपा महमानों के लिए भोजन प्रबंध में व्यस्त थी भट्टियों पर कड़ा चड़े थी एक में पूरियां, कचोणियां निकल रही थी दूसरे में अन्यपकवान बनते थे एक बड़े हंडे में मसालेदार तरकारी पक रही थी घी और मसाले की छुदा वर्धक सुगंधी चारो ओर फैली हुई थी बूरी काकी अपनी कोट्री में शोक में विचारक की भादी बैठी हुई थी यह स्वाद मिश्रित सुगंध उन्हें बेचैन कर रही थी वे मन ही मन विचार कर रही थी संभवता मुझे पूरियां न मिलेंगी इतनी देर हो गई, कोई भोजन लेकर नहीं आया मालूम होता है, सब लोग भोजन कर चुके मेरे लिए कुछ न बचा यह सोच कर उन्हें रोना आया परंतु अपशक उनके भैसे, वह रो न सकी आह, कैसी सुगंधी है अब मुझे कौन पूस्ता है जब रोटियों के लाले पड़े हैं तब ऐसे भागय कहां कि भरपेट पूरियां मिले यह विचार कर उन्हें रोना आया कलेजी पे हूख सी उठने लगी परंतु रूपा के भैसे उन्होंने फिर मौन धारन कर लिया बूरी काकी काफी देर तक इन्ही दुख दायक विचारों में दूबी रही घी और मसालों की सुगंदी रह रह कर मन को आपे से बाहर किये देती थी मुह में पानी भर भर आता था पूरियों का इस्मरण करके हरदे में गुदगुदी होने लगती थी किसे पुकारू आज लालली बेटी भी नहीं आई दोनों छोकडे सदार दिक किया करते थे आज उनका भी कहीं पता नहीं कुछ मालूम तो होता कि क्या बन रहा है बूरी काकी की कलपना में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी खूब लाल लाल पूरी पूरी नरम नरम होंगी रूपा ने भली भाति मोयम दिया होगा कचोडियों में अजवाइन और इलाइची की महक आ रही होगी एक पूरी मिलती तो जना हाथ में लेकर देखती क्यों ने चलकर कढ़ा के सामने ही बैठूं पूरीया चंचन कर तैरती होंगी कढ़ा से गरम गरम निकाल कर थाल में रखी जाती होंगी फूल हम घर में भी सूंग सकते हैं परन्त बातिका में बात ही कुछ और होती है इस प्रकार निर्ने करके बूरी काकी उकडू बैठ कर हाथ के बद सरकती हुई बड़ी कठिनाई से चोखट से उतरी और धीरे धीरे रेंगती हुई कड़ा के पास आ बैठी यहां आने पर उन्हें उतना ही धैर हुआ जितना भूके कुट्टे को खाने वाले के सम्मुख बैठने में होता है रूपा उस समय कारे भार से उत्दिग्न हो रही थी कभी इस कोठे में जाती कभी उस कोठे में कभी कड़ा के पास आती तो कभी भंडार में जाती किसी ने आकर कहा महाराज ठंडाई मांग रहे हैं ठंडाई देने लगी इतने में फिर किसी ने आकर कहा भाट आया है उसे कुछ दे दो भाट के लिए सीधा निकाल रही थी कि एक तीसरे आदमी ने आकर पूछा अभी भोजन तयार होने में कितना बिलम्ब है जरड धोल मजीरा उतार दो बेचारी अकेली इस्त्री दोरते दोरते व्याकुल हो रही थी जुच लाती थी, कुड़ती थी परंतु क्रोध पकट करने का अवसर न पाती थी भै होता कही पड़योसी ने यह न कहने लगे कि इतने महियूबल पड़ी प्यास से स्वयम उसका कंट सूख रहा था गर्मी के मारे फुकी जाती थी परंत इतना अवकाश भी नहीं था कि जरा पानी पी ले अत्वा पंखा लेकर जले यह भी खटका था कि जरा आँखटी और चीजों की लूट मची इस अवस्था में उसने बूरी काकी को कढ़ा के पास बैठी देखा तो जल गई क्रोध न रुख सका इसका भी ध्यान न रहा कि पडोसी ने बैठी हुई है मन में क्या कहेंगी पुरुसों में लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे जिस प्रकार मेधक केचुए पर जपटता है उसी प्रकार वा बूरी काकी पर जपटी और उन्हें दोनों हाथों से डपट कर बोली ऐसे पेट में आग लगे पेट है या भाड कोठी में बैठे हुए क्या तम खुटता था अभी मेहमानों ने नहीं खाया भगवान को भोग नहीं लगा तब तक धैरे न हो सका आकर छाती पर सवार हो गई जल जाये ऐसी जीब दिन रात खाती न होती तो न जाने किसकी हांडी में मुह डालती गाव देखेगा तो क्या कहेगा कि बुढिया भर पेट खाने को नहीं पाती तब ही तो इस तरह मुह बनाए फिरती है डायन ठूसती है न जाने कहां भस मुह जाता है किसी के मुह में पानी न जाये परंतु तुम्हारी पूजा पहले ही हो जाये बुढिया काकी ने सिर न उठाया न रोई न बोली चुप चाप रेंगती हुई अपनी कोठरी में चली गई आगात ऐसा कठोर था कि हिर्दय और मस्तिस की संपूर्ण शक्तियां संपूर्ण विचार और संपूर्ण भार उसी की ओर आकर्शित हो गए थे नदी में जब कगार का कोई व्रहद खंड कट कर गिरता है तो आसपास का जल समूम चारो ओर से उसी इस्थान को पूरा करने के लिए दोडता है भोजन तैयार हो गया आंगन में पत्तल पढ़ गई महमान खाने लगे इस्तियों ने जेवनार गीत गाना आरंब कर दिया महमानों के नाई और सेवक गण भी उसी मंडली के साथ किन्तु कुछ हट कर भोजन करने बैठे थे परन्तु सभ्यता नुसार जब तक सब के सब खा चुके कोई उठ नहीं सकता था दो एक महमान जो कुछ पढ़े लिखे थे सेवकों के दीरगा हार पर छुचला रहे थे वे इस बंधन को व्यर्थ और बेसिर पैर की बात समझते थे बूढ़ी काकी अपनी कोठरी में जाकर पश्चा ताप कर रहे थी कि मैं कहा से कहा गई उन्हें रूपा पर क्रोध नहीं था अपनी जल्दबाजी पर दुख था सची तो है जब तक महमान लोग भोजन न कर चुकेंगे घर वाले कैसी खाएंगे मुझसे इतनी देर रहा नहीं गया सब के सामने पानी उतर गया जब तक कोई बुलाने ना आएगा न जाओंगी मन ही मन इसी प्रकार का विचार करव बुलावे की प्रतिक्षा करने लगी परन्तु घी का रुचकर सुआस बड़ा ही धैरे परिक्षक प्रतीत हो रहा था उन्हें प्रतेक एक एक पल युग के समान महसूस होता था अब पतल बिच गई होगी अब महमान आ गए होंगे लोग हाथ पैर धो रहे हैं नाई पानी दे रहा है मालूम होता है लोग खाने बैठ गए जिवनार गाया जा रहा है यह विचार कर वह मन को बहलाने के लिए लेट गई धीरे धीरे एक गीत गुनगुनाने लगी उन्हें मालूम हुआ कि मुझे गाते देर हो गई क्या इतनी देर तक लोग भोचन ही कर रहे होंगे किसी की आवाज नहीं सुनाई देती अवश्य ही लोग खापी कर चले गए मुझे कोई बुलाने नहीं आया रूपा चिड़ गई है क्या जाने न बुलाए सोचती हो कि आप ही आऊएंगी वह कोई महमान तो नहीं जो उन्हें बुलाऊं बूढी काकी चलने के लिए तयार हुई यह विश्वास कि एक मिनट में पूड़ियां और मसालेदार तरकारियां सामने आएंगी उनकी स्वादेंद्रियों को गुद गुदाने लगा उन्होंने मन ही मन तरह तरह के मनसूबे बांदे पहले तरकारी से पूड़ियां खाऊंगी फिर दही और शक्कर से कचोड़ियां रायते के साथ मज़ेदार मालूम होंगी चाहे कोई बुरा माने चाहे भला मैं तो मांग मांग कर खाऊंगी यही नर लोग कहेंगे कि इन्हें विचार नहीं कहा करें कितने दिन बात पूड़ियां मिल रही हैं तो मो जूटा करके थोड़े ही उठाऊंगी वह उकडू बैटकर हाथों के बल सरप्ती हुई आंगत में आई परन्तु हाई दुर भागे अभिलाशा ने अपने पुराने सुभाव के अनुसार समय की मिथ्या कलपना की थी मेहमान मंडली अभी बैठी हुई थी कोई खाकर उंगलियां चाटता था कोई तिर्चे नेत्रों से देखता कि और लोग अभी खा रहे हैं या नहीं कोई दही खाकर जीप चटकारता था परन्तु दूसरा दोना मांगने में संकोच करता था इतने में बुड़ी काकी रेंगिती हुई उनके बीच में आपहुची कई आदमी चौक कर उठ खड़े हुए पुकारने लगे अरे यह बुड़िया कौन है यह कहां से आ गई देखो किसी को छू न दे पंडित बुद्धिराम काकी को देखते ही क्रोध से तिल मिला गए पुड़ियों का थाल लिए खड़े थे थाल को जमीन पर पटक दिया और जिस प्रकार निर्दई महाजन अपने किसी बैमान और भगोडे कर्जदार को देखते ही छपट कर उसका टेटुआ पकड़ लेता है उसी तरह लपक कर उन्होंने बुड़ी काकी के दोनों हाथ पकड़ लिए और घसीते हुए लाकर उन्हें अंधिरी कोटरी में थम से पटक दिया आशा रूपी वाटिका लू के एक ही जोके से नस्ट विनस्ट हो गई महमानों ने भुजन किया घर बालों ने भुजन किया बाजे वाले धोबी चमार भी भुजन कर चुके परन्त बुड़ी काकी को किसी ने न पूचा बुद्धिराम और रूपा दोनों ही बुड़ी काकी को उनके निरलज्जता पर डंड देने का निश्य कर चुके थे उनके बुड़ापे पर दीनता पर हत ग्यान पर किसी को करुणा ना आती थी अकेली लाडली उनके लिए कुढ रही थी लाडली को काकी से अत्त प्रेम था बेचारी भोली लड़की थी बाल विनोध और चंचलता कि उसमें गंध तक न थी दोनों बार जब उसके माता पिता ने काकी को निर्दैता से घसीटा तो लाडली का हरदय एठ कर रह गया वह जुचला रही थी कि यह लो काकी को क्यू बहुत सी पूरिया नहीं दे देते क्या महमान सब की सब खा जाएंगे और यदि काकी ने महमानों से पहले खा भी लिया तो क्या भी गड़ जाएगा वह काकी के पास जाकर उन्हें धैर देना चाहती थी परन्तु माता के भैसे न जाती थी उसने अपने हिस्से की पूरिया बिल्कुल न खाएं थी अपनी गुडियों को पिटारी में बंद कर रखी थी वह उन पूरियों को काकी के पास ले जाना चाहती थी उसका हरदय अधीर हो रहा था बूरि काकी मेरी बास सुनते ही उट पैठेंगी पूरियां देख कर कैसी प्रसंन होंगी मुझे खूब प्यार करेंगी रात के ग्यारा बज गए थे रूपा आंगन में पड़ी सो रही थी लादली की आँखों में नीन न आती थी काकी को पूरियां खिलाने की खुशी उसे सोने न देती थी उसने गुडिया की फुटाय पिटारी सामने ही रखी थी जब विश्वास हो गया कि अम्मा सो रही है तो वह चुपके से उठी और बिचारने लगी कि कैसे चलू चारो और अंधेरा था कि वह चूलों में आग चमक रही थी और चूलों के पास एक कुटा लेटा हुआ था लादली की दृस्टी आखे बंद कर ली इतने में कुटा उठ बैठा लादली को धाड़श हुआ सोय हुए मनिश्यों के बदले एक जाकता हुआ कुटा उसके लिए अधिक धैरे का कारण हुआ उसने पितारी उठाई और बूरी काकी की कोठरी की ओर चल दी बूरी काकी को केवल इतना इस्मरण था कि किसी ने मेरे हाथ पकड़कर घसीते फिर ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई पहाड पर उड़ाए लिये जाता है उनके पैर बार बार पत्थर से टकराए तब किसी ने उन्हें पठका वे मूर्शित हो गई जब इस सचीत हुई तो किसी की जरासे भी आहट न मिलती थी समझी की सब लोग खापी कर सो गए और उनके साथ मेरी तकदीर भी सो गई रात कैसे कटेगी राम क्या खाऊं पेट में अगनी धदक रही है हाँ किसी ने मेरी सुधी नहीं ली क्या मेरा ही पेट काटने से धन जुड़ जाएगा इन लोगों को इतनी भी दया नहीं आती कि न जाने बुढ़िया कब मर जाए उसका जी क्यों दुखावे मैं पेट की रोटिया ही खाती हूँ कि और कुछ इस पर यहा हाल मैं अंधी अपाहिस ठहरी न कुछ सुनू न बूझू यदि आंगन में चली गई तो बुद्धिराम से इतना कहते बनता था कि काकी अभी लोग खा रहे हैं फिर आना मुझे घसीता पटका उन्ही पूडियों के लिए रूपा ने सब के सामने गालिया दी उन्ही पूडियों के लिए इतनी दुर्गती करने पर भी उनका पत्थर का कलेजा न पसी जा सब को खिलाया मेरी बात तक न पूछी जब तब ही न दी तब अब क्या देंगी यह विचार कर काकी निराशा मैं संतोष के साथ लेट गई गलानी से भकला भर भर आता परंत महमानों के भैसे रोती न थी सहसा उनके कानों में आवाज आई काकी उठो मैं पूडिया लाई हूँ काकी ने लाडली की बोली पहचानी चटपट उट बैठी दोनों हाते उसे लाडली को टटोला और उसे गोदी में बठा लिया लाडली ने पूडिया निकाल कर दी काकी ने पूचा क्या तुम्हारी अम्मा ने दी है लाडली ने कहा नहीं यह मेरे हिस्से की है काकी पूडियों पर टूट पड़ी पांच मिनट में ही पिटारी खाली हो गई लाडली ने पूछा काकी पेट भर गया जैसे थोड़ी सी वर्षा ठंड़क के स्थान पर और भी कर्मी पैदा कर देती है उसी भाती इन थोड़ी सी पूड़ियों ने काकी की छुदा और इक्षा को उत्तेजित कर दिया था बोली नहीं बेटा जाकर अम्मा से और मांग लाओ लाडली ने कहा अम्मा सोती है जगाओंगी तो मारेंगी काकी ने पिटारी को फिर टटोला उसमें कुछ खुर्चन गिरे थे उन्हें निकाल कर वे खा गई बार-बार होट जाटती थी चटकारे भरती थी हृद्य मसोस रहा था कि और पूरियां कैसे पाऊं संतोज जब तूट जाता है तब इक्षा का बहाव अपरिमित हो जाता है मतवालों को मदगा इस्मरण करना उन्हें मधांद बनाता है काकी का अधीर मन इक्षा के प्रबल पपाव में बह गया उचित और अनुचित का विचार जाता रहा वे कुछ देर तक उस इक्षा को रोकती रही सहसा लाडली से बोले मेरा हाथ पकड़ कर वहां ले चलो जहां महमानों ने बैठ कर भोजन किया है लाडली उनका अभिप्राय समझ न सकी उसने काकी का हाथ पकड़ा और ले जाकर जूठे पतलों के पास बैठा दिया दीन छुधातुर हत ग्यान बुढिया पतलों से पूडियों के टुकड़े चुन-चुन कर भक्षन करने लगी दही कितना स्वादिस्ट था कच्वणिया कितनी सलोनी खस्ता कितना सुकोमल काकी बुतिहीन होते हुए भी इतना जानती थी कि मैं वह काम कर रही हूँ जो मुझे कदापी न करना चाहिए मैं दूसरों की जूठी पतल चाट रही हूँ परंतु बुढ़ापा तृषना रोग का अंतिम समय है जब संपूर्ण इक्षाएं एक ही केंदर पर आ जाती है बुढ़ी काकी में यह केंदर उनकी स्वादेंदरिय थी ठीक उसी समय रूपा की आखे खुली उसे मालूम हुआ कि लाडली मेरे पास नहीं है वह चौकी चार पाई के इधर उधर ताकने लगी कि कहीं नीचे तो नहीं गिर पड़ी उसे वहाँ न पाकर उट बैठी तो क्या देखती है कि लाडली जूठे पत्तलों के पास चुपचाप खड़ी है और बूरी काकी पत्तलों पर से पूडियों के टुकड़े उठा उठा कर खा रही है रूपा का हरदय सन्न हो गया किसी गाय की गर्दन पर छुरी चलते देखकर जो अवस्ता उसकी होती वही उस समय हुई एक ब्रामणी दूसरों की जूठी पत्तल तटोले इससे अधिक सोक में दृष असंभव था पूडियों के कुर्च ग्रासों के लिए उसकी चचेरी सास ऐसा पतित और निस्क्रिस्ट कर रही है यह वह दृष था जिसे देखकर देखने वालों के हिरदय काँ पुठते हैं ऐसा प्रतीत होता था मानो जमीन रुख गई आसमान चक्कर खा रहा है संसार पर कोई नई विपत्ती आने वाली है रूपा को क्रोध ना आया सोग के सम्मुक क्रोध कहां करूडा और भै से उसकी आँखे भर आई इस अधर्म के पाप का भागी कौन है उसने सच्चे हिरदय से गगन मंडल की और हाथ उठाया परमात्मा मेरे बच्चों पर दया करो इस अधर्म का दंड मुझे मत दो नहीं तो मेरा सत्या नास हो जाएगा रूपा को अपनी स्वार्थ परता और अन्याय इस प्रकार प्रत्यक्ष रूप में कभी न देख पड़े थे वह सोचने लगी हाए कितनी निर्दय हूँ जिसकी संपत्ति से मुझे दो सो रूपया आय हो रही है उसकी यह दुरगती और मेरे कारण हे दयामय भगवान मुझे बड़ी भारी भूल जूख हुई है मुझे छमा करू आज मेरे बेटे का तिलक था सैकड़ो मनिश्यों ने भोजन पाया मैं उनके इसारों की दाशी बनी रही अपने नाम के लिए सैकड़ो रुपय व्याय कर दिये परंतु जिसकी दबबदौलत हजारों रुपय खाए उसे इस उत्सों में भी भरपेट भोजन न दे सकी केवल इसी कारण तो कि वह वर्ध्या असहाय है रुपय ने दिया जलाया अपने भंडार का द्वार खोला और एक थाल में संपून सामगरिया सजा कर लिये हुए बुढ़ी काकी की ओर चली आधी राज जा चुकी थी आकास पर तारों के थाल सजे हुए थे और उन पर बैठे हुए देवगण स्वर्गिये पदार सजा रहे थे परंत उन में किसी को वह परमानंद प्राप्त न हो सकता था जो बुढ़ी काकी को अपने सम्मुक थाल देख कर प्राप्त हुआ रूपा ने कंठा वरुद्ध स्वर में कहा काकी उठो भोजन कर लो मुझसे आज बड़ी भूल हो गई उसका बुरा न मानना परमात्मा से प्रात्ना कर दो कि वह मेरा अपराप्त छमा कर दे भोले बाले बच्चों की भाती जो मिठाईयां पाकर मार और तिरसकार सब भूल जाता है बुरी काकी वैसे ही सब भुला कर बैठी हुई खाना खा रही थी उसके एक एक रोएं से सच्ची सदिक्षाई निकल रही थी और रूपा इस स्वरगीय द्रिश्य का आनंद लूटने में निमगन थी तो दोस्तों ये थी बुरी काकी कहानी जो कि बहुत ही मारमिक थी और आपको भी ऐसा ही महसूस हुआ होगा अब आप क्या सोचते हैं इस कहानी के विशय में क्रपया कमेंट जरूर करें और कहानी अगर आपके दिल को छूग गई हो तो क्रपया लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब भी कर दें और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन जरूर दमाएंगे धन्यवाद दोस्तों